खबरों से खबरदार रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकन।
मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने बुधवार को Free Wi-FI की घोषणा करके दिल्ली वालों को एक नया तोहफा दिया। ये Free Wi-FI की सुविधा लागू कैसे होगी, कितने लोगों को इसका फायदा मिलेगा और इसे जमीनी स्तर पर लाने की प्रक्रिया क्या होगी, आम आदमी पार्टी से वार्ड 31 के संगठन मंत्री अमित कनौजिया ने ये सभी जानकारियां दी। आइए देखते हैं ये खास इंटरव्यू। नमस्कार, आप देख रहे हैं Indiatime24news और बोलिए नेताजी में इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं अमित कनौजिया जी। आपको बता दें कि अमित कनौजिया वार्ड नंबर 31 एस के संगठन मंत्री भी हैं और इसके साथ साथ जो द्वारका विधानसभा में सीसीटीवी लगाने का काम किया जा रहा है, 2200 से 2500 सीसीटीवी कैमरे लगाने का लक्ष्य रखा गया है, उस काम को यही करवा रहे हैं। इन्हीं की देखरेख में गली गली में, मोहल्ले में, चौक चौराहे पर और मकानों पर जो है सीसीटीवी कैमरे जो है लगाए जा रहे हैं। आज हमसे बात करेंगे। अरविंद केजरीवाल ने घोषणा की थी Free Wi-FI की और साथ ही दावा किया था जो 70 वादे अरविंद केजरीवाल ने किए थे वो सभी वादे पूरे कर दिए गए हैं। इस पर हम इनसे बातचीत करेंगे अमित कनौजिया से और ज़्यादा समझेंगे इस सुविधा के बारे में, क्या कुछ इसकी टेक्निकलिटीज़ हैं और क्या कुछ इसका प्रोसेस रहेगा, कितने लोगों को इसका फ़ायदा होने वाला है और क्या कुछ इसकी फंडिंग रहेगी। बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद प्रवीण जी, सभी दर्शकों को मेरा नमस्कार। मैं अमित कनौजिया। दिल्ली सरकार ने जो अपनी मैनिफेस्टो में वादे किए थे, जिसमें से एक वादा था दिल्ली को वाईफाई से पूरा भरने का, और हमारी आम आदमी पार्टी सरकार ने, और मुझे गर्व होता है अरविंद केजरीवाल जी ने अपने मैनिफेस्टो में जो सारी बातें करी उसको पूरा किया, जिसमें से एक वादा दिल्ली में वाईफाई हॉटस्पॉट लगाने का था। 11,000 वाईफाई हॉटस्पॉट लगा, लगने जा रहे हैं, जिसमें 4,000 लगेंगे मार्केट्स में और 7,000 लगेंगे, 4,000 लगेंगे बस स्टॉप पर और 7,000 लगेंगे मार्केट्स में, वह आर डब्ल्यू ए की मदद से। तो हमारा पूरा लक्ष्य है कि अगले 6 महीनों में हम इसको लगा देंगे और इस पर 100 करोड़ का खर्च, लगभग 100 करोड़ का खर्चा हमारी आम आदमी पार्टी सरकार कर रही है और डाटा कंपनियों को हर महीने इसका भुगतान किया जाएगा।
अमित जी, इसकी तो लोग तारीफ़ कर रहे हैं Free Wi-FI की, लेकिन एक सवाल सबके जहन में है और वो सवाल ये है कि ये जो वादा किया गया था Free Wi-FI का, ये कहा गया था कि इसको 3 महीने के अंदर पूरा कर दिया जाएगा या कुछ एक लिमिटेड टाइम था उसमें पूरा कर दिया जाएगा, लेकिन वादा पूरा हो रहा है चुनाव के आने पर। पूरे 5 साल बीत गए और अब चुनाव आ रहे हैं तो ये ऐलान भी कर दिया गया। इसका डिले का क्या रीज़न है?
प्रवीण जी, हर प्रक्रिया में टाइम लगता है क्योंकि टेंडर किया जाता है, कंपनियों से आगे बात करनी पड़ती है, बिजली कंपनियों से माल की आपूर्ति देखनी पड़ती है, पूरा ये एक स्ट्रक्चर होता है, इसको तैयार करने में समय लगता है। जैसे हमारा सीसीटीवी में टाइम लगा, हमारे मुख्यमंत्री जी ने, हमारे उप मुख्यमंत्री जी ने, हमारे संगठन मंत्री जी ने एलजी साहब के सब पास जाकर 7 दिन तक धरना दिया, तब जाके हमें दिल्ली में सीसीटीवी लगाने की परमिशन मिल पाई।
तो हर प्रक्रिया में टाइम लगता है। आम आदमी पार्टी की सरकार जो दिल्ली के अंदर है, इसके पास पूरी ताकत नहीं है, केंद्र शासित प्रदेश है, इस वजह से हमें हर चीज़ के लिए हमें केंद्र के पास जाना पड़ता है, वहाँ से मंजूरी लेनी पड़ती है, तब जाके हमें परमिशन मिलती है।
तो जैसा कि आपने बताया कि सीसीटीवी में केंद्र सरकार ने अड़ंगा डाला इसलिए डिले हो गया, तो इसमें भी वाईफाई में भी कुछ ऐसी बात थी?
देखिए, ये वाईफाई भी कहीं ना कहीं सीसीटीवी से रिलेटेड ही है। तो समय जो लगा, पहले सीसीटीवी लगाना ज़रूरी था हमारे लिए, साथ साथ में ये जो हॉटस्पॉट जो हैं वो कहीं ना कहीं सीसीटीवी से भी जुड़ा हुआ है।
एक और चीज़ मैं समझना चाहूँगा, जैसे आपने सीसीटीवी की विस्तृत जानकारी दी थी, किस कंपनी के अंडर है, क्या कुछ इसका आ, जो है टाइमलाइन होगा, डेडलाइन होगी। वाईफाई की बात करें तो इसकी डेडलाइन क्या रहेगी और कौन सी कंपनी को टेंडर दिया गया है?
टेंडर की बात तो मैं अभी नहीं बता पाऊंगा आपको, लेकिन मैं बताना चाहूँगा हमारी अरविंद केजरीवाल जी सरकार ने अगले छः महीने के अंदर सभी वाईफाई हॉटस्पॉट को लगाकर चालू करने का निश्चय किया है, पढ़ने बिल्कुल वो किया है। और हम जल्दी से जल्दी पहले सोलह तारीख से हम लोग शुरू करने जा रहे हैं और अगले छः महीने में इसको हम ख़त्म कर देंगे।
एक जो वाईफाई का हॉटस्पॉट होगा, कितने लोगों को उसका फ़ायदा मिलने वाला है? और एक और चीज़ साथ में मैं समझना चाहूँगा, पूरी दिल्ली में कितने लाख लोगों को इसका बेनिफिट मिलने वाला है?
हमारी दिल्ली की आबादी इस समय लगभग मानी जाए तो सवा दो सौ, सवा दो करोड़ के आसपास है और लगभग लगभग अब मैं कहूँ तो पचहत्तर परसेंट, सत्तर से पचहत्तर परसेंट लोग तो इंटरनेट का यूज़ करते ही करते हैं। एक वाईफाई जो स्पॉट है, हॉटस्पॉट से लगभग 500 मीटर का एरिया कवर होगा। एक यूज़र को हर महीने पंद्रह जी बी डाटा फ्री मिलेगा और डेढ़ जी बी एक दिन में वो मैक्सिमम यूज कर सकता है। और जिस प्रकार से अब दिल्ली में, दिल्ली में क्या पूरे भारत के अंदर ये कंपनियों ने, टेलीकॉम कंपनियों ने अपने 40 से 45 परसेंट तक रेट बढ़ा दिए अपने डाटा के, तो ये यूज़र पे जो भार पड़ रहा था दिल्ली सरकार ने उसको, अरविंद केजरीवाल जी की सरकार ने उसको कम करा है कहीं ना कहीं। इसी प्रकार से हम बिजली पे भी सब्सिडी दे रहे हैं, पानी पे भी सब्सिडी दे रहे हैं, वाईफाई पे भी सब्सिडी दे रहे हैं। तो दिल्ली की जनता को बहुत फ़ायदा मिल रहा है, हर महीने बहुत बचत हो रही है उनको।
अब जो ये वाईफाई का जो ऐलान किया है केंद्र के साथ साथ, अब आपको लगता है कि अडानी अंबानी भी जो है नाराज़ हो जाएंगे केजरीवाल?
अब ये कंपनियां, अब मैं तो कहना चाहूँगा जितनी सरकारें हैं ये बड़े-बड़े उद्योगपतियों से चंदा लेके सरकार चुनाव लड़ती हैं इनकी, तो ये तो चाहते हैं किसी ना किसी तरह से फ़ायदा पहुंचाया जाए, क्योंकि जब चंदा लेके चुनाव लड़ोगे तो सबसे पहले जब जीत के आओगे तो आप उन्हीं का फ़ायदा करोगे। लेकिन हम, मैं गर्व से कहना चाहता हूँ, हमारी अरविंद केजरीवाल जी की सरकार कोई चंदा नहीं लेती किसी पार्टी से, तो हम लोग चुनाव के बाद किसी के गुलाम नहीं रह जाते, किसी का हम लोग नहीं सुनते। हम जो अपने हित में हैं, जनता के हित में हैं। हमारे अरविंद केजरीवाल जी पढ़े लिखे हैं, हमारी पूरी सरकार पढ़े लिखी लोगों की सरकार है। और हमारे अरविंद केजरीवाल जी आईआरएस की ड्यूटी छोड़कर इसमें आए हैं और जनता की सेवा के लिए आई है हमारी सरकार। हम फिर कहना चाहते हैं, हम शासक नहीं हैं, हम सेवक हैं।
चलिए, और एक और सवाल मेरा रहेगा, जिस तरह से ये ऐलान किया गया है तो आपको लगता है कि चुनावी मौसम में ये भी एक चुनावी, बड़ा चुनावी दाव है और बड़ा वोट बैंक जो है, जो यूज़र्स का है, वो आने वाला है आम आदमी पार्टी की तरफ?
देखिए, मैनिफेस्टो में जो वादे किए गए थे, आम आदमी पार्टी ने जो वादे किए थे, जनता ने उन वादों को देख के ही हमें वोट दिया था, तो हमने वो सारे वादा पूरा किया। इसकी मुझे खुशी है, पूरी जनता को खुशी है, पूरे जनता को ये चीज़ दिख रही है कि आम आदमी पार्टी जो वादे करती है उसको पूरा करके दिखाती है। देश की एकमात्र सरकार है जिसने पूरे वादे पूरे करे हैं और कोई सरकार नहीं है जो अपने मैनिफेस्टो को पूरा करती है। तो मुझे इस चीज़ का गर्व है।
तो क्या लगता है कि एक बार केजरीवाल फिर से?
बिल्कुल, केजरीवाल फिर से। आम आदमी पार्टी को जितवाया है जनता ने और जनता का पूरा विश्वास जीता है आम आदमी पार्टी ने, उनके वादों पे खरी उतरी है, तो फिर से केजरीवाल।
कितनी सीटों की उम्मीद कर रहे हैं?
हम तो सत्तर से सत्तर मांग रहे हैं इस बार।
अच्छा, एक सवाल मेरा और रहेगा, अचानक से मुझे याद आया, जब आम जनता जो मतदान केंद्रों पर जब जाए तो क्या कुछ उन्हें ध्यान में रखकर जो है वोट देना चाहिए दिल्ली की जनता को?
बिजली, पानी, शिक्षा, स्वास्थ्य, ये सबसे मूलभूत ज़रूरतें हैं। दिल्ली सरकार ने बिजली फ्री दी, 200 यूनिट तक बिजली फ्री, 400 यूनिट तक बिजली हाफ, पानी एक परिवार को 700 लीटर रोज़ाना, महीने में इक्कीस हज़ार लीटर पानी फ्री। शिक्षा, आप मोहल्ला क्लिनिक देख लीजिए, आप हॉस्पिटल देख लीजिए, शिक्षा स्कूल देख लीजिए, जितने स्कूल हैं हमारे सरकारी स्कूलों का कायापलट हो गया है, विदेशों से लोग आ रहे हैं देखने के लिए। तो इन मूलभूत सुविधाओं पे काम करा है। बसों में हमने महिलाओं के लिए बिल्कुल यात्रा फ्री कर दी है। पूरे दिल्ली की जो आबादी है उसमें आधी महिलाएं हैं और सवा दो करोड़ में से अगर आधी महिलाओं को पूरी फ्री फ़ायदा मिल रहा है। जो फैक्ट्री जाने वाली कामकाजी महिलाएं हैं, जो नौकरी पे जाती हैं, उनको हर महीने का लगभग हज़ार से पंद्रह सौ का फ़ायदा हो रहा है। और तीर्थ यात्रा, बुजुर्गों के लिए तीर्थ यात्रा हमारी सरकार ने प्रोवाइड करी। आना जाना, रहना खाना होटल में सब कुछ मुफ्त है। तो दिल्ली सरकार ने जितने वादे करे उससे ज़्यादा करके दिखाए हैं, चाहे वो फरिश्ते योजना हो, अगर रोड पे किसी का एक्सीडेंट हो जाता है तो आज के टाइम में कोई पूछताछ नहीं होती, बल्कि किसी भी हॉस्पिटल में आप प्राइवेट में सरकारी में कहीं ले जा सकते हो, दिल्ली सरकार उसका पूरा इलाज देती है। और घायल को अस्पताल ले जाने वाले को 2000 का इनाम प्लस फरिश्ते का सर्टिफिकेट देके सम्मानित भी किया जाता है।
बहुत बहुत शुक्रिया। तो ये थे हमारे साथ आम आदमी पार्टी से वार्ड नंबर इकतीस एस के संगठन मंत्री अमित कनौजिया जी, जिन्होंने बताया कि क्या कुछ फ़ायदा जो Free Wi-FI दिल्ली सरकार करने जा रही है 16 तारीख से, उससे क्या कुछ फ़ायदा लोगों को होने वाला है, कितने लोगों को फ़ायदा होना होने वाला है और इस पूरी योजना की जो है खासियत क्या है। और साथ ही साथ इन्होंने जिक्र किया कि बाकी जो योजनाएं हैं उनका भी इन्होंने जिक्र करते हुए कहा कि 70 सीटों की ये उम्मीद इस बार कर रहे हैं और एक बार फिर से वापसी होगी दिल्ली सरकार की, यानी केजरीवाल की। बहरहाल कैमरा जर्नलिस्ट वीरू के साथ प्रवीण, India time 24 news.
खबरों से खबरदार रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकन।